खुदकोच अमतकारी शक्तियों से भरपूर होने का दावा करने वाले भगोडे नित्यानिंत की तलाश काफी समय से हो रही है पुलीस उसे हिंदुस्तान में ढूंड रही है और वो अपना नया मुल्क बनाए बैठा है इस देश का नाम है कैलासा जिसका अपना पासपोर्ट सम्मिधान प्रधान मंतरी क्याबिनेट सब है अपने नए देश की घोशना करने के बाद अब उसका एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें वो खुद को परम शिफ बताते वे कह रहा कोई भी नयाय पालिका मुझे च्छू भी नहीं सकती कोरी दुनिया मेरे विरुप्ध है और आप लोगों से कह रही है कि नित्यनंद के पास मत जाओ लेकिन आपने यहां मौझूद होकर मुझे अपनी सत्यनिश्टा दिखाई है अब मैं आपको वास्थिविक्ता और सच्चाई से अवगत कराते हुए अपनी सत्यनिश्टा दिखाऊंगा अब कोई मुझे छू नहीं सकता मैं आपको सच्चाई बताता हूँ मैं ही परमशिव हूँ अपनी वास्तिविक्ता बताने के लिए कोई बेवकुफ अदालत मुझ पर मुकदमर नहीं चला सकते मैं ही परमशिव हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ और जब मैं कहता हूँ कि आप नहीं मरोगे तो मैं गारंटी देता हूँ कि आप नहीं मरोगे और आपको कुछ करने की भी जरूत नहीं है आप बस मौत के बेहत खूपतुरत बदलाव को देखो मैंने इसे अपने DNA के माध्यम से महसूस किया है मैं इसको आप पर फूप मार के खत्म कर सकता हूँ मैं उस लाइक हूँ और मैंने पहले ही खत्म कर दिया है तो परेशन मत हूँ आप सिर्फ ये समझो कि यहां बस मौजूद भर होने से आपने मेरे प्रती अपनी निष्ठा दिखा दी है उन सब के विरुत जाकर जो आपको यहां आने से रोक रहे थे जब आप मेरे प्रती अपनी निष्ठावान हो तो मैं भी आपके लिए पूरी तरह से समर्पित हूँ मैं आपसे प्यार करता हूँ मैं आपको कभी धोखा नहीं दूगा मैं आपको सच बताता हूँ कि अब आप समय से किसी की भी मिर्तिव नहीं होगी आपको बता दें कि विदेश मंत्राले ने शुक्रवार को बताया कि नित्यानंद का पासपोर्ट रद कर दिया गया था साथी उसके नए पासपोर्ट की आचिका भी खारिस कर दी गए थी मंत्राले ने विदेशों में स्थित सभी मिशिनों और पोस्टों को नित्यानंद के बारे में सतर्क कर दिया है हलंकि विदेश मंत्राले के प्रवक्तार अवीश कुमार ने नित्यानंद के दावेवाले हिंदू राश्ट्र के अलासा पर टिपपणी करने से इंकार कर दिया था करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद